काली मिर्च का इस्तेमाल हर घरों में होता है। लोग खाना बनाने के लिए काली मिर्च का इस्तेमाल करते हैं और इसे किंग ऑफ स्पाइस भी कहा जाता है। लेकिन काली मिर्च जितना मसाले के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, उतना ही दवाइयों के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। काली मिर्च एक ऐसी चीज़ है जो आपके घर में मौजूद है तो आप कई रोगों से छुटकारा पा सकते हैं। सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है और ऐसे में लोग सर्दी, जुकाम, कफ, बुखार आदि से लगातार पीड़ित होते रहते हैं। लेकिन अगर आपके घर में काली मिर्च है तो आप इससे अपना इलाज कर सकते हैं।
काली मिर्च आयुर्वेद के अनुसार कटु और तिक्त है, जो कि कफ नाशक होता है और ये कफ के लिए रामबाण की दवा काम करती है, रामबाण की तरह काम करता है। इसमें कफ को दूर करने का आयुर्वेद का जो सिद्धांत है वात पित्त कफ, उसमें सबसे बड़ा काम करता है। ये पित्त को छोड़ देता है, कफ के लिए ये रामबाण काम करता है, कफ को विनाश कर देता है जड़ से। और कफ का जब विनाश हो जाएगा तो किसी भी को सर्दी नहीं लगेगी, किसी को बुखार भी जल्दी नहीं लगेगा, इसलिए कि ये दोनों में काम करता है, पित्त को भी शमन करता है और कफ का भी शमन करता है। इसलिए ये बहुत सारा चीज़ है। ये दीपन पाचन भी है, पाचन क्रिया में भाग लेता है। दूसरा चीज़ है कि ये कैंसर जैसी रोग का भी ये इलाज करता है। कैंसर एक असाध्य रोग है जिसके इलाज में हम प्रयोग करते हैं काली मिर्च का, और ये शरीर में डाइजेस्टिव सिस्टम को इतना आगे बढ़ा देता है, इतना डाइजेशन सिस्टम को ये डेवलप कर देता है ताकि हमारे शरीर में बहुत सारे एंजाइम्स, प्रोटीन्स या मिनरल्स पैदा हो जाते हैं और ये सबको दूर कर देता है, सारे रोगों को दूर करता है। इम्यूनिटी पावर को इतना डेवलप कर देता है कि रोगों का होने का कोई कारण ही नहीं दिखाई देता है। ये नस्य भी होता है। जैसे धुआं, अगर हम काली मिर्च को जलाते हैं तो इससे जो धुआं निकलता है ये फेफड़े में जाता है और फेफड़े का जो इस इलास्टिक गुण होता है या फैलने और सिकुड़ने का जो गुण होता है, उसमें होता क्या है कि जो फेफड़े के रोगी हो जाते हैं उनका फेफड़ा सिकुड़ता फैलता नहीं है, इसलिए उनमें होता क्या है, ज़्यादा संकोच ही होता है, सिकुड़न ही ज़्यादा हो जाती है, इसलिए उनको सांस लेने में दिक्कत होने लगता है। और काली मिर्च का धुआं अगर लिया जाए तो सिकुड़न नहीं होगा, तो सांस लेने में आसानी होता है। दम अगर किसी को कफ है तो काली मिर्च के साथ और भी इसके पूरक मेडिसिन है, जैसे हम देहातों में आमतौर से लोग क्वाथ बनाते हैं, काढ़ा बनाते हैं, जैसे तुलसी का पत्ता है, काली मिर्च है, अदरक है, ये सब मिला करके गुड़ है, सबसे ज़्यादा उसमें गुड़ फायदेमंद काम करता है, क्योंकि वो कैटलिस्ट का काम करता है, वो प्रेरक का काम करता है।
तो कैसे?
इसलिए गुड़ के साथ अगर काली मिर्च दिया जाए तो ये सर्दी खांसी किसी तरह के चीज को नहीं होने देता है। शरीर में इतनी इम्यूनिटी पैदा कर देता है कि सर्दी खांसी होगा ही नहीं। एलर्जिकल काली मिर्च का एक व्यापक क्षेत्र है, कोई सीमित क्षेत्र नहीं है कि हम इतने ही क्षेत्रों में काम करेंगे। काली मिर्च किसी भी तरह से शरीर में अगर जाता है तो समझिए कि इतना फायदेमंद होगा कि उसकी कोई तुलना नहीं है। मिर्च फायदा इसलिए होता है, यह शरीर में आप समझिए कि आयुर्वेद का मूल सिद्धांत है वात पित्त कफ। वात पित्त कफ की साम्यावस्था को ही हम निरोग कहते हैं। अगर असाम्य अवस्था में तीनों में कोई असामंजस्य पैदा हो जाता है तो रोगी अवस्था हो जाती है। तो ये काली मिर्च जो है कफ को दूषित नहीं होने देता है, और जब कफ दूषित नहीं होता है तो जिसका कफ हमेशा दूषित होता रहता है, अगर काली मिर्च का प्रयोग किया जाए तो उसका कफ दूषित नहीं होगा, तो ऐसे ही रोग का निवारण हो जाता है। इसलिए काली मिर्च का प्रयोग सीमित क्षेत्र नहीं है, इसका असीमित क्षेत्र है और हमें किसी भी स्थिति में करना चाहिए। आप देखिए, काली मिर्च का प्रयोग आज से नहीं हो रहा है, बहुत पुराने समय से हो रहा है। हमारे लिए जो हम सब्जी बनाते हैं या खाना बनाते हैं, जो उसमें काली मिर्च का प्रयोग ज़्यादातर किया जाता है, इसलिए कि ये काली मिर्च जो ही शरीर में जाएगा आपके शरीर की ऊर्जा को बढ़ा देता है और पाचन क्रिया को तीव्र कर देता है। जो मंद पाचन क्रिया हो जाती है उसको तीव्र कर देता है, कफ का निवारण कर देता है। इसलिए काली मिर्च तो बहुत फायदेमंद की चीज है।
अपने घर में मौजूद इस बेहतरीन दवा का इस्तेमाल आप भी सर्दियों में कर सकते हैं और कई प्रकार की बीमारियों से बचे रह सकते हैं। जमुई से लोकल 18 के लिए गुलशन कश्यप की रिपोर्ट।